कोतवाली और सिविल लाइन पुलिस द्वारा एक साल के दौरान की गई विभिन्न कार्रवाइयों के बारे में जानकारी देते हुए सीएसपी विकास पांडे ने बताया कि अपराधियों की धरपकड़ और अपराधों को रोकने के लिए कई कार्य किए गए हैं। कोतवाली और सिविल लाइन पुलिस द्वारा एक साल के दौरान की गई विभिन्न कार्रवाइयों के बारे में जानकारी देते हुए सीएसपी विकास पांडे ने बताया कि अपराधियों की धरपकड़ और अपराधों को रोकने के लिए कई कार्य किए गए हैं। सीएसपी कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता के ज़रिए विकास पांडे ने बताया कि कोतवाली सिविल लाइन थाना क्षेत्र में कई महत्वपूर्ण और बड़ी उपलब्धियाँ हासिल की गई हैं। अवैध नशे को रोकने, वारंटी को गिरफ़्तार करने, चोरियों सहित विभिन्न अपराधों का खुलासा करने के साथ कई अन्य वारदातों के खुलासे की भी जानकारी दी गई। इस दौरान थाना टीआई भी मौजूद रहे।
जो पिछले एक वर्षों में पुलिस की उपलब्धियाँ रही हैं, पुलिस के द्वारा जो कार्रवाई की जा रही थी, इसके बारे में सभी लोगों को जानकारी में देना था। इसके संदर्भ में आज सभी को यहाँ पे बुलाया गया था। मैं बताना चाहूँगा कि पिछले वर्ष पुलिस ने जो शहर में चोरियाँ हुई थी, उन चोरियों में बहुत अच्छी कार्रवाई की और लगभग 27 लाख का मशरूका पुलिस ने पिछले साल बरामद किया था। साथ ही साथ जो हमारे यहाँ की नाबालिग लड़कियाँ चली गई थी, उसमें भी पुलिस को सफलता मिली है और 38 नाबालिग लड़कियों को पुलिस वापस दस्तयाब करके लेके आई है। साथ ही साथ लोगों से नव वर्ष में ये अपील है कि वह नशे के सेवन से दूर रहें और कहीं भी अगर अवैध नशे की गतिविधियाँ हो रही हैं, अवैध शराब बिक रही है, अवैध गांजा बिक रहा है या ब्राउन शुगर या पाउडर बिक रहा है, तो लोगों से ये अपील की जाती है, अपेक्षा की जाती है कि पुलिस को सूचना दें ताकि उन लोगों के विरुद्ध कठोर से कठोर कार्रवाई की जा सके।